श्रीनाथ जी गुरु जी को Alakh आदेश, माँ भगवती को Alakh आदेश, रांची वाले Bhairava बाबा को Alakh आदेश, आप सभी को आदेश आदेश। गोरक्षनाथ जी का ये मंत्र sadhna सात दिनों का है और सात दिन जिसने इस मंत्र को सिद्ध कर लिया वो ना कि सिर्फ अपने ऊपर चला हुआ तंत्र उतार सकता है, किसी और के ऊपर कोई परतंत्र हो, किसी के ऊपर ऐसी बीमारी हो जो कोई डॉक्टर पता ना कर रहा हो, तो ऐसा बताया गया है किताबों में कि वैसी सारी बीमारियां और व्याधियां इस मंत्र से नाश हो जाती हैं। ठीक है, कितने दिन की sadhna है? यह सात दिन की sadhna. मैंने पहले भी बताया है आप लोगों को कि गोरक्षनाथ जी की sadhna या मंत्र जाप से बहुत सारे लाभ होते हैं। गोरक्षनाथ जी यानी जिसने उस ज्ञान को प्राप्त किया हुआ हो। हर कालखंड में नए गोरक्ष नए बुद्ध होते हैं। ठीक है, तो गोरक्षनाथ जी आपके अंदर की वो शक्ति है जो कि अवधूत के आसपास होती है, जो अवधूत को छू जाती है। इसीलिए Goraksh Mantra, गोरक्ष नाम का जाप करना चाहिए। उन कहानियों में ना पड़ते हुए कि गोरक्षनाथ जी ने Kali को युद्ध में हरा दिया, हनुमान जी से लड़ गए, ये सब भ्रांतियां हैं। गोरक्षनाथ जी एक शक्ति है। गोरक्षनाथ जी वो गुरु हैं जो महादेव ने जिनको स्पर्श किया था, जो अवधूत थे। तो ऐसे व्यक्ति जो चैतन्य है अभी, जैसे हमारे गुरु महाअवतार बाबा जी या फिर कानिफनाथ जी, उसी तरह गोरक्षनाथ जी ऐसी प्रत्यक्ष शक्ति हैं कि जिनकी आप उपासना करेंगे तो जिस व्याधि के नाश के लिए आप उपासना करेंगे वो व्याधि आपकी नाश हो जाएगी। क्या करना है? सात दिनों तक सात कुएं का जल लाना है या सात नदी का जल लाना है। ये थोड़ा कठिन कार्य है, लेकिन ये आपको करना होगा। और उसको एक तांबे के कटोरी में रख के दक्षिण दिशा में रख देना है। उसी को हम लोग धूप दीप नैवेद्य और दूध रोटी का भोग देंगे। ठीक है, दक्षिण दिशा की ओर हम कलश रखेंगे और दक्षिण की ओर ही देख के रात्रि में साढ़े ग्यारह बजे के बाद इस मंत्र का जाप करेंगे। ठीक है, और सात दिनों तक जाप करते रहेंगे। रोज़ वो जो दूध रोटी का हम भोग रात में देंगे उसको सुबह किसी कुत्ते को, अगर काला कुत्ता मिल जाए तो काले कुत्ते को हम लोग भोग में वो खिला देंगे। ठीक है, नहीं तो जो कुत्ता मिले, सड़क का कुत्ता मिले, उसको उसको भोग में खिला देना है। जब सात दिन की sadhna पूर्ण हो जाएगी तो पहले हवन करेंगे आम हवन सामग्री से। दशांश का, दशांश किसका होगा? रोज हम लोग पांच माला जाप करेंगे तो दशांश भी आपका जो है वो चार माला का होगा। चार माला का हवन करके, जो नॉर्मल हवन सामग्री है, उसके बाद ये जो जल है इससे खुद स्नान कर लेंगे, ठीक है। स्नान करने से ये होगा कि आपके ऊपर जो बंधन और जो व्याधि होगा वो पहले नष्ट हो जाएगा। उसके बाद आप जो भी व्यक्ति, जो पीड़ित व्यक्ति है, उनका भी आप उतारा कर सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले अपने आप को स्वस्थ करना इसमें ज़रूरी होता है। जिस पर ज़्यादा असर हो उसको इस जल को अभिमंत्रित करके नहलाए भी और सात दिनों तक पिलाए भी, ठीक है। मंत्र मैं आपको दो बार बोल के सुना रहा हूँ। मंत्र है, ओम वज्र में कोठा, वज्र में ताला, वज्र में बंधिया, दस्ते दरवाज़ा, तहाँ वज्र में लग गया किवाड़, वज्र में चौखट, वज्र में कील, जहाँ से आया तहाँ ही जावे, जाने भेजा जाकू खाए, हमको फेर न सूरत दिखाए, हाथ को, नाक को, सिर को, पीठ को, कमर को, छाती को, जो जो को पहुँचाए, तो गुरु गोरखनाथ की आज्ञा फूरे, मेरी भक्ति गुरु की शक्ति फूरो मंत्र ईश्वर वाचा। मतलब ओम वज्र का कोठा, मतलब जो घर है उसका बंधन वज्र से हो, वज्र में ताला, जो ताला है बंधन का वो भी वज्र का हो, वज्र में बंधिया दस्ते दरवाजा, वज्र से ही हर तरफ का चौक चौराहा जो भी है वो बंधन हो जाए। तहाँ वज्र का लग गया किवाड़ा, वहीं पे वज्र का किवाड़ भी लगे। वज्र में चौखट, चौखट भी वज्र, वज्र में कील, जो कीलन है वो भी वज्र का। जहाँ से आए, अगर कोई करता है, कोई किया कराया है, तहाँ ही जावे, वहीं वापस हो जाए। जाने भेजा जाकू खाए, जिसने तंत्र किया उसको खा जाए जाके वापस। हमको फेरना सूरत दिखाए, वापस नहीं आए वो मंत्र। उसके बाद शरीर के बारे में बताया, हमको फेरना सूरत दिखाए, हाथ को, नाक को, सिर को, पीठ को, कमर को, छाती को, जो जोखे पहुंचाए, अगर किसी भी तरीके की हानि या क्षति पहुंचाए तो गुरु गोरखनाथ की आज्ञा फूरे, मतलब गुरु गोरखनाथ के आज्ञा का अवहेलना हो, मेरी भक्ति गुरु की शक्ति फूरो मंत्र ईश्वर वाचा, ठीक है। तो ये है मंत्र। अंत में ये भी बोल दिया गया कि गुरु के द्वारा दिया गया मंत्र है, मेरी भक्ति गुरु की शक्ति फूरो मंत्र ईश्वर वाचा, तो वो ईश्वर के मुख से बोला गया मंत्र के बराबर है, इसलिए ये मंत्र को सिद्ध करने की आवश्यकता नहीं है। हम सिद्ध सात दिन के लिए क्यों कर रहे हैं? ताकि इसका जो उच्चारण है वो सटीक हो और जो जल है जिससे खुद को स्वपाक हम करेंगे वो जल अभिमंत्रित हो जाए, ताकि उसका हम लोग प्रयोग कर सकें। जो भी इसका जो खुद पीड़ित है वो तो एक दिन में भी इसका जाप करके इससे स्नान कर सकते हैं, सात दिन तक रोज़ स्नान करें। जो दूसरों के लिए इसका प्रयोग करेंगे वो पक्का सात दिन इसकी sadhna कर लेंगे, खुद को ठीक कर लेंगे, उसके बाद ही किसी और पर इसका प्रयोग करेंगे, किसी और को स्वस्थ करने की कोशिश करेंगे। बिना खुद को क्लियर किए कभी भी दूसरे का तंत्र काट नहीं करना चाहिए। ठीक है, आज के लिए इतना ही। गुरु गोरखनाथ जी की और भी साधनाएं मैं आपको बताऊंगा, जब भी दिया है आप लोगों ने काफ़ी उसका प्रयोग किया है और इस मंत्र का खास करके बहुत उपयोग बहुत लोगों ने बताया है, तो आप लोग करें। आज के लिए इतना ही। जिनको sadhna का शुरुआती ज्ञान प्राप्त करना है, मंत्र और विधान सीखने हैं, वो मेरे पेड व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ सकते हैं। नंबर है nine four three one one eight eight five eight five, जिसका शुल्क इक्कीस सौ रुपये है। मेरे द्वारा लिखे गए लेख या जो आगामी कार्यक्रम है वो जानने के लिए W W W dot Aghor Tantra Rahasya dot com पर जाइए, वहाँ पे आपको सारा डिटेल मिल जाएगा। डायरेक्ट बात करने के लिए call me for app download कीजिए, उसमें Rudranath at C M four search करिएगा तो आपको मेरा प्रोफाइल मिलेगा। आज के लिए इतना ही। महागुरु गोरखनाथ आप लोगों की रक्षा करे, ऐसी मेरी कामना है। आप सभी को आदेश आदेश Alakh आदेश।